Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू रीडिंग के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूँ मैं आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे कि यू एस देम पर रीडिंग करूँगी मैं। जानेंगे आपके और आपके पर्सन की लाइफ में चल क्या रहा है, दोनों एक दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हो आप, और आगे चलकर क्या आप दोनों एक्शन लोगे, ठीक है, और एक दूसरे को क्या मैसेजेस दोगे, ये सारी बातें यहाँ पर जानेंगे। तो रीडिंग को बिना देर करे स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं। सबसे पहले तो आप दोनों की लाइफ में चल क्या रहा है, सबसे पहले तो यही जानेंगे। शुरू करने से पहले बता दूं कि ये जो रीडिंग है ये जनरल है, हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और रीडिंग टाइमलेस है, ठीक है, जब भी आप यहाँ तक पहुँचें आप देखें, हो सकता है आपकी कुछ मदद हो जाए, हो सकता है आपको कुछ पता चल जाए। रिजेक्शन ये आपकी साइड से कार्ड है, पैशन आपके पार्टनर की साइड से है। हम्म, रो रहे हो आप तो, ओके। कार्ड्स आ गए हैं आप लोगों, आप दोनों के लिए। देखिए, आप दोनों ही अभी सेपरेशन में हो, जैसे कि आइसोलेशन फेज़ आप दोनों की एनर्जी बता रहा है। ये, ये जो एनर्जी है ये बता रहा है कि आप दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर रहे हो, आइसोलेटेड फेज़ में जा चुके हो दोनों जने। अब इस आइसोलेशन फेज़ में जाने के बाद आप दोनों की लाइफ में क्या-क्या हो रहा है। आइसोलेशन फेज़ में गए हो तो ऑब्वियसली आप चाहते नहीं होगे कि एक आइसोलेटेड फेज़ फिर से मिले आप दोनों को, लेकिन ये मिल चुका है। अभी किसी के भी साइड से आया हो डजेंट मैटर, बट ये आपको मिल चुका है। वेट सेकेंड, तो ये फेज़ आपको मिल चुका है। एंड uh, यहाँ पर मैं देख पा रही हूँ आप लोगों के लिए कि खुश नहीं हो आप दोनों, ठीक है। लेकिन इस आइसोलेशन फेज़ में जाने के बाद आप दोनों की लाइफ में हो क्या रहा है, देखो पहले मैं आपको बताती हूँ आपके बारे में। इनसिक्योरिटी बढ़ा दी आपने, जैसे ही आपके पर्सन आपसे बात नहीं कर रहे हैं, आइसोलेटेड वो हो चुके हैं, आपको भी उन्होंने बोल दिया है कि नहीं बात करनी है। इसके पीछे देखो आपके पर्सन का ऐसा करने के पीछे बहुत सारे रीजंस हैं, वो मैं आपको बताऊंगी, पर पहले आपकी लाइफ पर इस आइसोलेटेड फेज़ का क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है मैं पहले ये बता देती हूँ आपको। आप हो चुके हो इनसिक्योर, डर आ रहा है आपको कि आपके पार्टनर आपको रिजेक्ट ना कर दें, अकेले में बैठ के बहुत ज़्यादा आप रो रहे हो। ये, ये सबकी एनर्जी नहीं होगी, मैं फिर से बोल रही हूँ, जिसके साथ जो चीज़ मैच करे आप वो देख लेना, ठीक है। क्योंकि ना जैसे मैं रीडिंग्स आपके लिए करती हूँ ना, मेरे लिए भी होती हैं।
ये रिजेक्शन का डर आ रहा है कुछ लोगों में और कुछ लोग इस डर की वजह से काफ़ी रो भी रहे हैं, परेशान हो रहे हैं क्योंकि उनको अपने पार्टनर की बहुत ज़्यादा याद आ रही है, कंफ्यूज हो चुके। अच्छा, कुछ तो देखो रिजेक्शन के डर में बिल्कुल घबरा रहे हैं कि भाई रिजेक्ट ना हो जाऊं या मेरा ब्रेकअप ना हो जाए या मेरा बिल्कुल कनेक्शन ख़त्म ना हो जाए। कुछ लोग रो रहे हैं, इमोशनल हो रहे हैं बहुत ज़्यादा। कुछ हो सकता है कंफ्यूज हो रहे हैं कि ये हुआ तो हुआ क्यों, किस लिए हो गया ये सब कुछ, ठीक है, क्यों हुआ। इन क्वेश्चंस के आंसर जानने में लगे हुए हैं। जो यहाँ तक भी है ना, जो यहाँ भी सो सोच रहे हैं, कंफ्यूजन में है, बट स्टिल आपको आंसर्स चाहिए, तो वो भी कुछ हद तक सही कर रहे हैं, ठीक है। मैं आप लोगों को पूरे तरीके से गलत नहीं बोलूँगी, लेकिन सबसे बेस्ट जो कर रहे हैं इस आइसोलेशन फेज में वो है ये वाला कार्ड जिसके साथ मैच करेगा, यानी कि डिस्कवरी का कार्ड। स्टिल आप कुछ ना कुछ सर्च कर रहे हो, ठीक है, आपकी कंफ्यूजन दूर है and you just try to discover something new to heal yourself, to heal this connection, so that divine will bless you with full of happiness and abundance. ये आइसोलेट ये आइसोलेटेड फेज जिसको डिस्टर्ब नहीं कर रहा है वो यही वाला कार्ड उसके साथ मैच करेगा, रेजोनेट करेगा, डिस्कवरी कार्ड। अदरवाइज यहाँ पे मेरे को तो फोर कैटेगरी दिख रही है बिकॉज मैं बहुत सारे लोगों के लिए प्रेडिक्शन कर रही हूँ और जिसको ये सारी चीज़ें हो रही हैं, यानी कि आप लोअर और लोअर और हायर फ्रीक्वेंसी जोन में ऐसे कर रहे हो, इन एंड आउट कर रहे हो, कभी लोअर फ्रीक्वेंसी जोन में जा रहे हो, कभी हायर में आ रहे हो, कभी लोअर कभी हायर। अगर ये सारे कार्ड्स आपके साथ मैच कर रहे हैं तो ओके। तो आइसोलेटेड फेज किसी को रिजेक्शन का डर दिला रहा है, किसी को रुला रहा है, किसी को कंफ्यूज कर रहा है, बट किसी को डिस्कवरी करने के लिए भी मजबूर कर रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गई आपकी साइड। आपके पर्सन को देखो इस आइसोलेटेड फेज में जाके अपने पैशन को कितने अच्छे से फॉलो कर रहे हैं। वाई? बिकॉज वो बहुत फ्री फील कर रहे हैं राइट now. वो इस आइसोलेटेड फेज को एज अ फ्रीडम ले रहे हैं सो दैट वो अपने पैशन को फॉलो कर पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है अपने आगे वाले फ्यूचर को लेकर, आने वाले फ्यूचर को लेकर, बट स्टिल इसके दिल में कहीं ना कहीं एक सॉरी भी है कि आपको अकेला छोड़ दिया, इस चीज़ को लेकर सॉरी भी है। ये अपने पास्ट से मूव ऑन तो कर रहे हैं, लेकिन अगर दिल में सॉरी रख के कर रहे हैं तो उसका मतलब कहीं ना कहीं आप इसके दिल में हो। बेसिकली जब आइसोलेशन वाले फेज़ में कोई इंसान जाता है तो वो कुछ नहीं सोचता, ठीक है, किससे बात हो रही थी, किससे क्या कनेक्शन था, क्योंकि लोग अपने माँ बाप से भी दूर हो जाते हैं कुछ टाइम के लिए, हालांकि वो उनसे बहुत प्यार करते हैं, बट फिर भी उनको कुछ ऐसे टर्म कंडीशन आते हैं यूनिवर्स की तरफ से कि उनको थोड़े टाइम के लिए उनसे भी सेपरेट होना पड़ता है, है ना। तो आपके पार्टनर इस आइसोलेशन फेज़ में अपने करियर पर बहुत फोकस ज़्यादा कर रहे हैं, अपने पर्सनल डेवलपमेंट पर फोकस कर रहे हैं और मन में सॉरी भी रख रहे हैं। वो आपको भूले तो नहीं है, इसका ये साइन है यहाँ पर, ठीक है, ये बता रहा है यहाँ पे। हालांकि आपके साथ कोई इमोशनल कनेक्शन है नहीं उनका, बट स्टिल उनको थोड़ा थोड़ा सा सॉरी फील हो रहा है। ये कार्ड बता रहा है कि यस, आप उसके दिमाग में कहीं ना कहीं तो हो, ठीक है, तो ये कार्ड्स हैं आपके लिए। लेट्स सी कि दोनों एक दूसरे के लिए क्या फील कर रहे हो अभी। आपके पर्सन आपको ज़्यादा याद नहीं कर रहे हैं, ये चीज़ मैं बोलूँ, बोलूँगी बिकॉज आइसोलेशन फेज है यहाँ पर आज तो फ़िलहाल। स्ट्रेंथ, ये ना कुछ रिस्की परफॉर्म कर रहे हैं आपके पार्टनर करियर में या अपने किसी भी पर्सनल लाइफ में, एंड आप वेट कर रहे हो, इस पर्सन का आप वेट कर रहे हो। Ace of page of pentacles, five of swords, the wheel of fortune and knight of pentacles. देखो आपके, आपके पास से ना ये वाले कार्ड्स आना बिल्कुल लाजमी था। वाई? बिकॉज आप रो भी रहे हो, आपको रिजेक्शन वाली फीलिंग भी आ रही है एंड यू आर कंफ्यूज्ड, ठीक है। अब ये जो डिस्कवरी वाला कार्ड है उनके साथ ये, ये वाला कार्ड मैच करेगा सेवन ऑफ पेंटिकल्स का। डिस्कवर कर रहे हो and still you need some time, that is why you are in the waiting process, ठीक है। आप वेट कर रहे हो और इस डिले से घबरा नहीं रहे हो because you need some time to discover something so that you will receive abundance in this connection. लेकिन जो लोग नेगेटिव हो रहे हैं थोड़ा सा और रिजेक्शन और कन्फ्यूजन में जाकर रो, रो रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि तो लड़ाई झगड़ा तक ही आपकी आ, मतलब थिंकिंग जा, जा पा रही है कि लड़ाई झग, झगड़े हो गए हैं इसलिए चीज़ें रुक गई हैं। लड़ाई झगड़ों तक मत देखो, ये सो सोचो कि इसको ठीक कैसे कर सकते हो, तो फिर आप भी डिस्कवर करने पर आ जाओगे, कुछ ना कुछ डिस्कवर करोगे, ठीक है। आपको ऐसी फीलिंग आ रही है आपके पार्टनर की तरफ से, बट आपके पार्टनर को देखो, वो आपके पर्सन की हीलिंग बहुत अच्छे से हो रही है, मैं गारंटी के साथ बोल रही हूँ। वो इस आइसोलेशन फेज का ना पूरा इस्तेमाल कर रहे हैं, कुछ रिस्की परफॉर्म कर रहे हैं, कुछ रिस्की टास्क में, आ, में एंट्री ली है एंड इसको परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। और इनको कुछ ना कुछ मिला है जो कि पूरे तरीके से इनको, मतलब इनको कुछ इंडिकेशन, साइंस वगैरह आपसे रिलेटेड मिल रहे हैं और वो तो काफ़ी पॉजिटिव ही है अपने करियर को लेकर भी। और अगर इस कनेक्शन के बारे में सोच रहे हैं तो थोड़ा भी अगर सोच रहे हैं तो भी इस कनेक्शन को लेकर चाहे वो पाँच परसेंट ही सोच रहे हैं अभी इस आइसोलेशन फेज में, बट ये पर्सन पॉजिटिव है। कहते हैं ना डूबने वाले को तिनके का भी सहारा होता है, तो इसके पास वो तिनका है कि ये कनेक्शन बच जाएगा। लेकिन आपकी नेगेटिव थिंकिंग, जो यहाँ पे फोर्टी फिफ्टी परसेंट लोग नेगेटिव थिंकिंग लेकर बैठे हैं, तो गाइज नेगेटिव ना सोचकर आप भी इस कैटेगरी में आ जाओ कि आप डिस्कवर करो और, और सही समय आने का वेट करो, क्योंकि आपसे डिवाइन वेट करवा रहे हैं। अब जो बोलेंगे ना कितना वेट कितना वेट, तो गाइज मेरे पास इसका कोई आंसर नहीं है। कितना कितना कर कर आप और वेट बढ़ाते ही हो। आप, आप चीज़ों को स्वीकार क्यों नहीं करते हो भाई? इन चीज़ों को एक्सेप्ट करो। आपके लिए वेट है तो अब, अब आप अपनी डेस्टिनी तो नहीं बदल लोगे ना, तभी बदल पाओगे जब कुछ एक्शन लोगे और ये क्वेश्चंस नेगेटिव बिल्कुल रिमूव कर दोगे, तभी कुछ हो पाएगा। सब यहाँ कोई ना कोई अपने अपने लिए वेट ही कर रहा है, ठीक है। तो इस, इस, इस डिले से, इस वेट से इरिटेट मत हुआ करो, पहली बात तो।
क्योंकि जितना इरिटेट खुद को करोगे आप हायर फ्रीक्वेंसी जोन में कभी नहीं नहीं, नहीं जा पाओगे। देखो आपके लिए पेशेंस का एक कार्ड है, आपको पेशेंस ही रखना पड़ेगा, ठीक है। पेशेंस नहीं रखोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी, रोओगे, परेशान होगे, आप और ज़्यादा अपने लिए डिले बढ़ा दोगे। जो बात मैंने बोली है वही आ गई है आपके लिए। और आपके पास पर पर्सन अगर थोड़ा भी इमोशनल लॉस में है तो इनको यहाँ से भी निकलना पड़ेगा। अपनी टेम्पटेशन को कम करो, ठीक है, किसी भी चीज़ के लिए। आपके पर्सन देखो न्यू बिगनिंग कर रहे हैं अपनी लाइफ में, कुछ नया कर रहे हैं और आपको, आपको भी कुछ डिस्कवर करना है। आप अपनी लाइफ में सेलिब्रेशन ले आओ, ये एक्शन आपके लिए आ रहा है। टेम्पटेशन को ख़त्म कर कर सेलिब्रेशन, कुछ सेलिब्रेट करो। हालांकि नया नया चीज़ें ट्राई कर रहे हैं, न्यू बिगनिंग इनकी लाइफ में आ रही है, बट ये भी सफ़र कहीं ना कहीं कर ही रहे हैं। लेकिन आपके पर्सन को मैं बोलूँगी कि वो ऑप्टिमिस्टिक है, आपसे तो बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है राइट now. ये चीज़ें यहाँ पे मुझे क्लियर दिख रही है। तो जो लोग डिस्कवर कर रहे हैं गाइज, मैं बोलूँगी आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आपके पर्सन भी नया कुछ ट्राई कर तो रहे हैं, तो आप अभी ये समझ लो कि इस कनेक्शन में थोड़ा वेट आपको करना पड़ेगा, ठीक है। और पॉजिटिव रहकर ही एक्शन लो, जो भी आप काम कर रहे हो। और जो एक्शन नहीं ले पा रहे, रो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, प्लीज़ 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 थोड़े चेंजेस लेकर आओ अपनी लाइफ में, तभी रिजल्ट दिखेगा, तभी कुछ नया होगा, वरना तो सेम साइकिल ऐसे ही रिपीट होती रहेगी और कोई फ़ायदा नहीं है। Okay, this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही। Bye, take care.